Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 61 और 62 को आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले मैं क्वेश्चन नंबर 60 तक का जो वीडियो है मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। प्लेलिस्ट जो है वो आपका 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ओके, TET exam को लेके जितने भी अभी तक आपके TET exam में क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैथ के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आने वाले TET exam में आपके काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो 100 क्वेश्चंस का सीरीज़ हम कर रहे हैं, ओके। तो टेट के अलावा किसी और भी एग्जाम में अगर आपका ये टॉपिक रहता है तो वहाँ भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और मोस्टली TET exam में आपके इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप अच्छी तरीके से इनको समझ लीजिए। 100 क्वेश्चन ही आपके लिए काफ़ी रहेंगे मैथ के लिए। तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं इनके आंसर क्या आएंगे। दो क्वेश्चन को आज हम कंप्लीट करेंगे, ओके। उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 61 आपका है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 61 है आपका 96 के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योगफल आपको बताना है, ठीक है। सिक्स नाइन्टी सिक्स के जितने भी positve factors होंगे उन सबका आपको सम बताना है। ये क्वेश्चन आपसे CTET 2015 में पूछा गया है, मोस्टली रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। 96 से 210 है जो हम करेंगे इसी वीडियो में, और 100 के लेकर भी पूछा गया, तो मैनुअली दो क्वेश्चन लिए हैं, ओके। और चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको 96 के आपको फैक्टर कर लेने हैं। मैंने ऑलरेडी फैक्टर कर रखे हैं जिससे कि हमारा टाइम वेस्ट ना हो, ओके। तो आप 96 के जब आप फैक्टर करोगे तो आपको यहाँ पे फैक्टर दिखाई दे रहे होंगे। फैक्टर तो I hope सभी लोग कर लेंगे। नाउ अब मैं 96 के फैक्टर को कलेक्ट करके लिख रहा हूँ। तो 2 आपका कितने टाइम आ रहा है, 1 2 3 4 और 5। 2 जो आ रहा है वो आ रहा है 2 का पावर 5 इंटू और क्या आ रहा है, 3 आपका आ रहा है 1 टाइम। आपको ऐसे लिख लेना है, पहले फैक्टर करना है फिर इनको पावर में कलेक्ट करके लिख लेना है, राइट। अब सभी धनात्मक गुणनखंडों खंडों का जो योग निकालते हैं, निकालने का तरीका क्या है जरा आप ध्यान से आप समझना होगे। यहीं से आपका वो कॉन्सेप्ट स्टार्ट होने वाला है। करना क्या है, यहाँ पे आपका 2 का पावर कितना आपका 5, पावर एक ऐड कर देना है इसमें, 2 का पावर 6, ओके। क्या करना है, पावर में एक ऐड करना है, 2 का पावर 6 और माइनस वन करना है, राइट। एंड फिर आपको डिनोमिनेटर में लिखना है 2 minus one, okay. Now second ऐसी सिमिलर, 3 का पावर यहाँ पे आपका कितना है 1, तो आप लिखोगे 3 का पावर 2, पावर को एक बढ़ा के लिख दो, फिर इसमें से आप माइनस वन कर दीजिए, फिर डिनोमिनेटर में आपको लिखना है 3 minus one, okay. I hope आपको समझ आ गया होगा यहाँ तक। अब 2 का पावर 6 आपका होता है 64 माइनस वन, 2 माइनस वन आपका 1 हो गया, मल्टीप्लाई 3 का square 9, 9 minus one upon two, ओके, आई होप क्लियर होगा। सिक्सटी फोर माइनस वन आपका रहेगा, sixty four minus one sixty three, nine minus one eight, eight upon two. Okay, two से आपका ये फोर टाइम कट हो जाएगा, तो आपका सिक्सटी थ्री इंटू फोर जब आप करोगे तो आपको मिलेगा टू फिफ्टी टू। ओके, जितने भी गुणनखंडों के योग होंगे इस नाइन्टी सिक्स के धनात्मक गुणनखंडों का योगफल वो आपका टू फिफ्टी टू आ गया है। अब अपना ऑप्शन चेक कर लो, जो आपका करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे वी हो चुका है। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू को देखते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट है तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। सिमिलर क्वेश्चन है, रिपीट हुआ, ये आपका दो हज़ार चौदह में CTET exam में पूछा गया है। दो सौ दस के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योगफल आपको बताना है और आपके चार ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे। सिमिलर वही जो आपने फर्स्ट क्वेश्चन में अभी किया था सिक्सटी वन में। नाउ मैंने ऑलरेडी यहाँ पे फैक्टर कर लिए हैं, आई होप इतना आप सभी को आता होगा। अब क्या करना है आपको, टू हंड्रेड टेन के जो भी आपके फैक्टर निकल के आए हैं उनको आप पावर में कलेक्ट करके लिख लीजिए। टू आपका वन टाइम है, थ्री भी आपका वन टाइम है, एंड फाइव भी आपका वन टाइम है, एंड सेवन भी आपका वन टाइम है। ओके, हमने नंबर्स को जो फैक्टर आए थे उनको कलेक्ट करके लिख लिया। अगला स्टेप क्या होता था हमारा, अब वन बाई वन सबको चेक करेंगे। टू का पावर यहाँ पे कितना है, वन, तो टू का पावर वन है, पावर में एक, एक ऐड करो, टू का पावर टू और एक माइनस कर लो, यही नंबर आप नीचे लिख दो two minus one. Okay, and similar आपका थ्री पे चलेगा, थ्री का पावर कितना है वन, तो हम लिखेंगे थ्री का power two minus one upon three minus one. And similar five का पावर भी वन था तो एक बढ़ा के लिख देते हैं, तो फाइव की power two minus one upon five minus one and similar seven की power two minus one upon seven minus one. I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, वापस इस वीडियो को आप दोबारा से देखोगे तो और क्लियर हो जाएगा, राइट। नाउ अब आपको टू का पावर फोर कितना होता है, टू के power two four, four minus one upon two, okay, four minus one upon two and three का पावर टू होता है nine, nine minus one, sorry two minus one आपका वन होता है। ओके, थ्री माइनस वन आपका टू हो गया, एंड फाइव की power two twenty five minus one upon four into seven की power two forty nine minus one upon six. Okay, simple सी अब कैलकुलेशन है, आई होप सभी लोग आगे कर लेंगे इस क्वेश्चन को। जो समझने वाला कॉन्सेप्ट आपका बस ये वाली लाइन थी, इसमें यही मेन है आपका। ओके, नाउ फोर माइनस वन आपका होता है three, multiply nine minus one eight upon two and twenty four upon four and forty eight upon six. Okay, अब आप इनको ब्रेक कर लीजिए, तो ये आपका आएगा थ्री, टू से ये आपका फोर टाइम कट हो जाएगा, फोर से ये सिक्स टाइम कट हो जाएगा और सिक्स से ये आपका एट टाइम कट हो जाएगा। तो रिमेनिंग पार्ट आप लिख लीजिए सिक्स इंटू एट, जब आप इन सब का मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा फाइव सेवेंटी सिक्स। क्या आएगा? फाइव सेवेंटी सिक्स। और आपका जो ऑप्शन था वो यहाँ पे डी जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों को समझ आ गया होगा। अगर किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं तो आप इन, इन क्वेश्चन को इस मेथड से करिएगा। And thank you, wait for the next video.